चलो गाइस स्टार्ट करते हैं फुल पावर के साथ अपने लिए इस साइड वाला पुरा रोड खाली है कि याली भाईया आप जाईए यह वेलकम बैक टू माइटूब चानल अपना अली भाई तो आप लोग कैसे कमेंट करके बताना उमीद करता हूं एकदम बढ़ी विकोज अभी मेरे पास अभी सिर्फ यही है आप देखी सकते हैं रोज ब्लोग इसी के उपर आता है आप लोग से गाई इतना दिन से पूछ रहा हूं इसका नाम क्या रखा जाए आप लोग बता ही नहीं रहे हैं सो लेट मी उन्हों कमेंट सेक्शन गाईस इसका नाम बत सकते हैं आज का लोग में में स्टाट किये हैं विकोज सुबर से मुझे टाइम नहीं मिला थोड़ा काम था वीजी ता उसी में तो कब सामों गया पता ही नहीं चला अब ही टाइम मिला थो सोचा हूं आज चलो बलोग बना लेता है उसको प्लिकोज नाइट मैं भी बलोग के बहुत दिन हो गया था तो आज का बलोग नाइट भलोग होने वाला है कि अधर का गईष बलोग बनाया उसमें वास नहीं आया पूरा तीस चालिस मिनट का ब्लोग बनाए तो उसमें आवाज ही नहीं आ रहा तर पूरा मूड खराब हो गया गर पर इडिटिंग पर बैटा तो देख रहा हूं उसमें आवाज ही नहीं आ रहा है बट क्या कर सकते हैं ब्लोग में बने रहना गाई जाज थोड़ा भी स्किप मत करन आप इसकिप करके देखेंगे कुछ समझ में नहीं आएगा आपको ब्लोग को पूरा वाच करिए गाईज और जितने निव वीवर देख रहें गाईज जल्दी से जाए हमारे चैनल को लाइक सेर अंसब्स्राइब करिए और ज्यादा ज्यादा सेर करिए और खास करके पू पूने में कोई भी मोटो ब्लोगर नहीं है पॉपलर अभी तक बहुत अफसोस की बात है तो जितने ब्लोग पूने से भाई देख रहे हो ज्यादा ज्यादा सेर करो आपके एक सेर करने से काईज बहुत कुछ हो सकता है हम यहां से निकल जाएंगे बाहर अपने को सीधा न चाहिंगे इसके अंदर यह वाले रोड के अंदर नॉन स्टॉप पता है आपको व्रेकर नॉन स्टॉप में ग वigner affirm होई देख सकते हैं और आपलोग पाइसे कमेंट करके बता किया अजके लाप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं क्यों नाराज है हमसे तो जाए जल्दी से गाइस कमेंट करिए और गोप्रो में व्यूंक कैसा आ रहा है अप पहले करके बताना मुझे क्या हुआ है तो अभी शाहम कड़े में फूल ट्राफीक ही मिलेगा olduğunu कुई नहीं आपको पताए अपने भाई का राइडिंग कि रेक्षट रोकर तो ये ही फाया होता है ट्राफीक हो तो भी कोई दिक्कत नहीं नहीं हो तो फिक लगेगा तो भी इदर से कट मारो निकल लो इसके लिए तो रियक्शन आते हैं भर-बर के कि क्या वोलते गाईज जाओ अगर ब्लोग पसंद आ रहे हैं तो ठोको लाइक ठोको अभी तक क्या कर रहे हैं अभी तक नहीं ठोको तो लाइक ठोक दो गाईज लाइक वाला बटन एकड़म दबा दो गाईज अब यह हम अंदर ग्राउंड चल रहे हैं आप देख सकते हैं अपने लिए इस साइड वाला पुरा रोड खाली है कि याली भाईया आप जाएए देख सकते आप लोग में बट यह बीच बीच में पानी है गाईज तो थोड़ा डर सा भी लग रहा है कि टायर बहुत गंदा सिलिप करेगा अगर इमरजेंसी ब्रेक लिया जाए तो बट अपना स्पीट भी इतना अच्छा है कि टायर तुरन सूप भी जाएगा और सामने अभी अपना आएगा वो लंदन वाला ब्रीज तो आज हम उसके नीचे से जाएंगा और अपना मेट्रो लाश्ट इंडो गया यहीं पर देख सकते हैं और यह रहा अपना लंदन वाला उपर से गया है तो आज हम इसके अंदर से जा रहे हैं अपने साथ कोई राइट करने वाला हई नहीं टकर में अपनी बुलिट भागी नहीं रही गाईज इसको और भागना से यह था देख रहे हैं गाईज पूने का रोड पूने से जो है उनको तो भी कोश्पता ही होगा कितना अच्छा रोड है अपने पूने में पूरा अर्टिसी हुआ है अभी काम चालू भी है जगा जगा कोई नहीं टक्कर में क्या पड़े हो चक्कर में ओनो गाईज आसी मजाग भी जरूरी है लाइफ में जो जहां है अपने लाइफ में एंज्वाय करो अपने माबाप से प्यार करो गाईज अपने फैमली से प्यार करो दुनिया तो क्या बस मजा लेगी आप कुछ भी करोगे वो रोकेगी आपको देखके हसेगी मजा कुड़ाएगी टांक कीचेगी बड़ कोई नहीं आपको लड़ना है खुद से लड़ो उनका काम है करने दो आप अपना काम करो अपना मेहनत करो विकोज आपको भी पता है जो बनता मेहनत करता है उसके साथ उपर वाले होते हैं तो आप लोग जो भी काम करो मन से करो अपने फैमली के साथ कुछ रो अपने मापाप का इस्जत करो उनका केर करो कि अपने को कट मारने में बहुत मज़ात है कि अपने बुलेट से बहुत प्यार करता हूं गाइस इसने कभी आज तक धोका ने दिया है इसको लंसम चार साल हो गया है कि आई थिंग चार या साड़े चारा है ऐसा है समतिंग कुछ हुआ होगा अब थाई जब रोट पे निकलते हैं इसको लेके ना तो क्या है रियक्शन मिलता है और यह लाइट चेक करोगा इस पोल पे देख सकते हैं कितना जबर्दस लाइट लग रहा है और यह रोट सीद सामने क्लोज है इसलिए ब्रेकर मिला बट वापस हैं गूज दाएंगा इसके अंदर से कि एक दिस आउट गाइस कि सामने अपना तिरंगा शुलूट है देख सकते कितना प्यारा दिख रहा है आई होप कि इसमें दिखना चाहिए है और नाइट में कैसा ब्लोक का विवार रहा है गाइस वालिटी का इसके लिए सोलेट में उन्हों कमें्ट सेक्ट्टन अपना तिरंगा देख रहे हैं कि इसा कितना प्यारा दिख रहा है वाव कि लिख रहागा आपको और यह लाइट चेप्तर गाइस बहुच्च्छ ब मुंबई अपने को मुंबई जाना नहीं है अभी दस दिन वा मुंबई जा कर आया था मैं बट कार से गया था आप लोगा प्यार और सपोर्ट रहा तो किसी दिन बाइक से जाएंगे मुंबई अभी हमें भक्ति सकती चोक में बस वाले को जाने दो चेक दिस आउट कितना प् तो यह पूरा भक्ति सकती चोक है गाईस तो फाइनल अभी हम आ चुके हैं इस साइट कुछ बुलेट से ब्लोग बनाने में बहुत मुझा रहा है क्योंकि यह इतना हेवी है कि एरम रोट पकड़ के चलती है उचल कुदल कम करती है आपको भी पता है इसकी वेट प्राधिकरण में आता है आज थोड़ा ब्लोग सायद लंबा हो जाए तो गाइस थोड़ा अर्जेस्ट लेना कि अभी लॉंग वीडियो मैंने अभी तक नहीं डाला है यहां पर एनी टेम ट्राफिक मिलता है कोज यहां पर कोलेज है ना इसलिए और रेलवे लाइन भी है तो रेलवे तो खैर उपर से निकल जाते हैं कि यहां पर कोई रिस्पॉंस नहीं है कोई कहीं से भी घुशता है इसलिए जाम लग जाता है कभी कभी एक बार तो इसके अंदर पांच गाड़िया ठुकी थी एक के पीछे एक कार यह तो कम है गाई जाभी नौले बिरिजवाल आपने देखाई होगा वीडियो 43 प्लस गाड़िया एक के पीछे एक पूरा चकनचूर हो गई थी बहुत तगड़ा एक्सिटेंट था बंदों का थोड़ा भी दया निदर उदर रहेगा तो ठुक जाएगा यहां पे है दिवाई पाटिल कोलेज तो इसके लिए थोड़ा ज्यादा रस रहता है नी टाइम यहां पे मिलेगा आपको रस अब यह आपको दिखाता हूं आगे कोलेज है बहुत बड़ा कोलेज है गाईज और बहुत सारे ब्रांश है इसके यह रहा तिवाई पाटेल इंटरनेशनल इनवर्सिटी यह वाला रूट गाइस इने स्पेशल हो जाएगा बेट हमको उदर नहीं जाना है हम तो इदर कट जाएंगे लंदन परीज के तरफ तो यह रहा हमारा लंदन ब्रेज ओल्ड वाला इसके पहले लाइटिंग अच्छा था तो अच्छा लगता था अभी कुछ लाइट खराब हो चुके हैं देख सकते हैं कि हुआ कालिटी कैसा रहा है मुझे नहीं पता है कि अधिक व्लोग रहा है अगर बलोग पसंद आ रहा है घाइस तो क्या करना आपको पता है बताने की जरुवत नहीं है और पूने वाले मेरे भाई चल्दी से जल्दी हमारे वीडियो को सेयर करो सब्सक्राइब करो और सपोर्ट करो गाइज विकोज सपोर्ट की जरुवत है जल्दी से वन के कराईए तो फाइनल अभी हम आ चुके हैं कुछ इस तरह के लुकेशन पर अब यहां से पूरा ओवर विरीज इस्टार्ट हो जाएगा और ओवर विरीज पर भाने में माच आता है कि उसके वो प्रेकर नहीं मिलता है कि राइड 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 सेफ गाईज एक दिन का ब्लोग नहीं है जिंदगी भर बनाना है तो उसी हिसाप से आप राइड करिए कभी भी जल्द बाजी मत करी कौन सा रोट पर कहां गड़ा है कहां ब्रेकर एट टूज अपने को पता है इसलिए कोई दिक्कत नहीं होती है कि अब ने तो कितने राइडर को मैं देखता हूं गूगल में लगा के चलते हैं अपने को वह सब दिक्कत नहीं है रोट के मामले में विकोज आपने को 12 सल पहले से पूना पता है इसलिए कोई दिक्कत होती नहीं अपने को मोटो व्लोगिंग के लिए रास्ता पता होना सबसे इंपोर्टेंट है तब ही तो देखते हो आपका भाई संसंस निकलता है कोई रोक टोक नहीं किदर से भी कट मार के आपका भाई निकल लेता है तक हम जाएगे यहां से नीचे कोई उपर से नहीं जाना है आप निकल जाएंगे यहां सब बाहर तो हम इसके अंदर से निकल जाते हैं विकोई उस तर से मिलेगा ट्राफिक सामका टाइम है तो गाइज उम्मिद करता हूँ आज का ब्लोग आपको पसंद आएगा और थोड़ा ब्लोग सायद लंबा हो जाए तो गाइज आप लोग अरिजेस्ट कर लेना तो गाइज जल्दी से हमारी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करिए और ज्यादा ज्यादा सेर करिए पूने वालो भाई और कौन कहां से ब्लोग देख रहा हैं सो लेट में उन्हों कमेंट सेक्शन तो जाए जल्दी से अपने भाई के साथ प्यार दिखाए सपोर्ट करिए तो चलिए आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स ब्लोग में तब तक आँ खाते रहो पीते रहो मुश्त रहो सोस्त रहो इसे ही प्यार बरसाते रहो बाई बाई